हेलो फ्रेंड्स, मैं मनदीप स्वागत करती हूँ आप सभी का अपने चैनल पर। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में स्लीव्स का डिज़ाइन मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी। तो देखिए, ये वाला जो डिज़ाइन है वो आजकल बहुत ही ज़्यादा ट्रेंड में चल रहा है, आप लोग भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा और इसे बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान भी है। तो चलिए कटिंग शुरू करते हैं। सबसे पहले हमें अस्तर के कपड़े को इस तरह से फोल्ड करके रख लेना है और कटिंग करने के लिए नीचे से एक लाइन ड्रॉ करके कपड़े को सीधा करेंगे। इसके बाद देखिए टोटल लंबाई लेनी है, तो जितनी भी लेंथ आपको तैयार रखनी है उसमें एक इंच मार्जिन का प्लस करके मैंने यहाँ पर दस इंच पे मार्किंग किया हुआ है। अब देखिए मैंने यहाँ पर दस इंच पे मार्क किया है। इस तरह से लाइन बना लेंगे और आर्म होल के लिए यहाँ पर मार्किंग करेंगे। तो मैंने साढ़े सात इंच पे मार्किंग किया है, तीन इंच पे हमने इसे डाउन रखना है बड़ी स्लीव से। इसके बाद हमें स्लीव्स का शेप दे देना है। नीचे बॉटम की तरफ से मार्किंग करनी है। जितना भी आपका नीचे बॉटम का मार्किंग होता है, गोलाई होती है, उसका हाफ लीजिएगा, प्लस डेढ़ इंच एक्स्ट्रा लेना है मार्जिन के लिए। इस तरह से हमें यहाँ पर स्लीव्स का पैटर्न ड्रॉ करके इसे मिला लेना है। तो मार्किंग यहाँ पर मैंने पूरी कर ली है। अब इसे कट कर लेंगे। स्लीव्स के पैटर्न को हमने कट कर लेना है इस तरह से। ये देखिए, पैटर्न को कट करने के बाद अब हमें यहाँ पर डिज़ाइन के लिए मार्क करना है। तो ऊपर से चौड़ाई में करेंगे चार इंच पे और लंबाई आप अपने अकॉर्डिंग ले सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर ढाई इंच का गैप रखा है और उसके बाद हमें इसे वी शेप दे देना है। ये देखिए, इस तरह से मैंने यहाँ पर स्लीव्स का शेप दे दिया है और इसे कट कर लेना है। लाइन के अंदर हमें इसे कट करना है इस तरह से। मेन फैब्रिक पर मैंने इसे रखकर कटिंग कर लिया है और इसके बाद देखिए हमें पेपर पेस्टिंग लेना है। अगर आपके पास ये नहीं होता है तो Simple आप इसे सिलाई लगाकर ही पलट लीजिएगा और अगर पेपर पेस्टिंग है तो आप इसके ऊपर इस तरह से इसे रख लें और यहाँ पर एज it is shape देने के बाद इसे कट कर लेना है। ये देखिए, शेप मैंने अच्छे से बना लिया है और इसके बाद हमें बाहर की तरफ से एक इंच एक्स्ट्रा लेते हुए इसका कटिंग कर लेना है। ये देखिए, मैंने यहाँ पर इसे कट कर लिया है और इसके बाद हमें पेपर पेस्टिंग को अटैच कर लेना है अस्तर वाले पार्ट पर। तो यहाँ पर हम इसे रख लेंगे, दोनों तरफ से बराबर कर लेंगे और सिलाई लगाकर हमें इसे अटैच कर लेना है। आप चाहें तो प्रेस करके चिपका भी सकते हैं पेपर पेस्टिंग को कपड़े के ऊपर। मैं यहाँ पर सिलाई लगा रही हूँ। तो देखिए, पेस्टिंग पे सिलाई लगा लेने के बाद हमें एक तरफ से और सिलाई लगा लेनी है। अस्तर के ऊपर मैंने इसे अटैच कर लिया है और बीच में से एक्स्ट्रा जो पार्ट है इसे कट करके निकाल देना है। तो इस पार्ट को मैंने कटिंग करके निकाल दिया है और इसके बाद देखिए मैंने यहाँ पर लिया है मेन फैब्रिक। मेन कपड़े के साथ हमें सिलाई लगाकर इसे पलट लेना है।
तो पहले हमें इस तरह से यहाँ पर सिलाई लगानी है। सिलाई लगाने के बाद कपड़े के एक्स्ट्रा पार्ट को कट करके निकाल देना है और यहाँ पर छोटे छोटे कट लगा लेने हैं, जिससे कि पैटर्न आसानी से पलट कर सीधा हो जाए। इसके बाद देखिए एक सिलाई हमें इस तरह से लगा लेनी है। यहाँ पर अस्तर को पलटते हुए एक सिलाई हम यहाँ पर लगाएंगे। अब देखिए इस पैटर्न को पलट लेना है और नीचे बॉटम की तरफ भी सिलाई लगा देनी है। तो अलग से आपको पट्टी लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अगर आप अलग से इसमें पट्टी लगाना चाहें तो वो भी लगा सकते हैं। मैं इसे सिलाई लगाकर ही पलट रही हूँ। तो नीचे की तरफ देखिए मैंने यहाँ पर सिलाई लगा दी है और इसके बाद हमें इसके बाद हमें इसे पलट करके सीधा कर लेना है। तो इस तरह से देखिए इसे पलट करके हमें सीधा कर लेना है। कपड़े से कपड़े को अच्छे से हाथों से फिनिशिंग कर देना है और एक सिलाई हमें ऊपर से फिनिशिंग के साथ लगा लेनी है। ये देखिए कपड़े को हाथ से फिनिशिंग करते जाएंगे और सिलाई लगाते जाएंगे इस तरह से। एक्स्ट्रा जो कपड़ा है इसे कट करके निकाल देना है। फैब्रिक को कट करके निकाल देंगे। कपड़े के एक्स्ट्रा पार्ट को कट कर लेने के बाद अब हमें बीच का डिज़ाइन यहाँ पर तैयार कर लेना है। तो इसके लिए आपको एक न्यूज़पेपर लेना है और नेट का फैब्रिक लेना है। तो देखिए मैंने यहाँ पर जो नेट का कपड़ा लिया है इसकी लंबाई चौड़ाई रखी है चौदह इंच की और आपको एक न्यूज़पेपर भी ले लेना है जिसके ऊपर हम आस्तीन का मार्किंग करेंगे। यहाँ पर देखिए हमें स्लीव्स को रखना है और एज it is इसका शेप मार्क कर लेना है। ऊपर की तरफ से भी यहाँ पर मार्किंग कर लेंगे। तो ये मार्क करने के बाद हमें नेट का फैब्रिक लेना है और उसके ऊपर प्लेट्स बना लेनी है। तो यहाँ पर हम इसे रख लेंगे। इसकी लंबाई चौड़ाई मैंने 14 इंच रखी है। थोड़ी दूरी पे सिलाई लगानी है और एक जगह आपको प्लेट्स यहाँ पर बना लेनी है इस तरह से। सारी प्लेट्स आपको सेंटर में बना लेनी है और इसके बाद देखिए इसे हम पेपर पर सेट कर लेंगे। तो सेंटर में रखना है, जो वी शेप हमने बनाया है नीचे की तरफ इसे बराबर करते हुए रख लेना है इस तरह से। तो ये मार्किंग कर यहाँ पर इसे अटैच कर लेने के बाद हमें ऊपर से भी सिलाई लगा लेनी है। तो पहले हम यहाँ पर देखिए प्लेट्स बना लेंगे एक एक करके। इस तरह से आपको प्लेट्स को जमाते जाना है थोड़ी थोड़ी दूरी पे और सिलाई लगाते जाना है।
ये देखिए, सारी प्लेट्स मैंने ऊपर की तरफ से जमा ली है। उसके बाद एक्स्ट्रा जो नेट है इसे मैंने कट करके निकाल दिया है और इसके बाद अब हमें इसे सेट कर देना है स्लीव्स के साथ। तो बीच में बिल्कुल बराबर करते हुए रख लेंगे। यहाँ पर देखिए इस तरह से दोनों तरफ पिन लगाने के बाद कॉर्नर की एक सिलाई हमने यहाँ पर अटैच कर लेनी है। बिल्कुल फिनिशिंग के साथ देखिए यहाँ पर सिलाई लगानी है। ये देखिए मैंने यहाँ पर सिलाई लगा करके इसे पूरा कर लिया है। अब हमें क्या करना है, एक्स्ट्रा जो पेपर है इसे कट करके निकाल देना है। तो इस पेपर को हमने इस तरीके से यहाँ पर निकाल देना है। पेपर निकालने के बाद नीचे बॉटम पे आप अपनी पसंद से लेस लगा सकते हैं और ये जो हमने वी शेप दिया है यहाँ पर भी आप पाइपिंग या लेस का यूज़ कर सकते हैं। तो इसी के साथ मेरा ये स्लीव्स का डिज़ाइन बन करके तैयार हो
लेंथ लेनी है तो टोटल लेंथ मैं यहाँ पर रखूँगी साढ़े दस इंच। आप अपने हिसाब से रख सकते हैं, जितनी भी लंबाई आपको तैयार रखनी है उसमें एक इंच मार्जिन का प्लस करके टोटल लेंथ आप लीजिएगा। साढ़े दस इंच पे मैंने टोटल लेंथ की मार्किंग की है, आठ इंच पे मैंने आर्म होल की मार्किंग की है, तीन इंच पे हमने इसे डाउन रखना है। बड़ी स्लीव्स को हम तीन इंच पे डाउन रखते हैं। हल्के हाथों से स्लीव्स की यहाँ पर देखिए शेप देंगे, तीन इंच पे डाउन रखा है और इसके बाद हमने यहाँ पर देखिए मार्किंग करनी है, नीचे बॉटम का हाफ लेना है और डेढ़ इंच एक्स्ट्रा बढ़ाया है मैंने मार्जिन के लिए। नीचे की गोलाई आपकी जितनी भी होती है उसका आधा लीजिएगा और इस तरीके से मार्किंग करनी है। स्लीव्स की मार्किंग मैंने यहाँ पर कर ली है। फ्रंट के लिए आधा इंच अंदर की तरफ लेते हुए इसकी गहराई भी दे दी है और अब हमने स्लीव्स को कट कर लेना है। तो जो नॉर्मल स्लीव्स का पैटर्न होता है वो हम यहाँ पर कट कर लेंगे और बहुत ही आसान डिज़ाइन है ये। ये देखिए स्लीव्स के नॉर्मल पैटर्न की कटिंग मैंने कर ली है। बीच में से इसे कट करके हमने ओपन कर लेना है। दोनों स्लीव्स को अलग अलग कर लेंगे। अब इसे मेन फैब्रिक पर भी कट करना है। जो फ्रंट की गहराई वाला पार्ट है इसे भी कट करके निकाल देना है। यहाँ पर आप क्रॉस का निशान लगा लीजिएगा ताकि जोड़ते समय आपको पता रहेगा कि ये वाला पार्ट हमने फ्रंट में अटैच करना है। अब इसमें से एक स्लीव्स का डिज़ाइन मैं आपको तैयार करके दिखा रही हूँ। ये देखिए सबसे पहले हमें इसे फोल्ड करते हुए सेंटर में एक क्रीज का निशान लगा लेना है और इसके बाद अब मैं इसे फोल्ड करते हुए यहाँ पर मार्किंग कर रही हूँ। मेन फैब्रिक पर हमने इसे कट कर लेना है। साइड में अगर कोई जो, जोड़ लगता है तो आप इस पहले यहाँ पर कपड़ा अटैच कर लें या बाद में भी आप कर सकते हैं अस्तर के बराबर से।
अब देखिए मैं यहाँ पर स्लीव्स का पैटर्न तैयार कर रही हूँ। तो सबसे पहले हमने अस्तर वाले पैटर्न को लेना है और यहाँ पर फोल्ड करते हुए इस पर मार्किंग कर लेनी है। सेंटर से मार्किंग करेंगे। इस डिज़ाइन को आप छोटा बड़ा करके अपने अकॉर्डिंग बना सकते हैं। तो सबसे पहले देखिए हमने नीचे की तरफ ढाई इंच का गैप रखना है। वन पॉइंट यहाँ पर देखिए टू पॉइंट फाइव इंच पे गैप रखेंगे और एक इंच का यहाँ पर गैप रखेंगे। तो नीचे से मैंने ढाई इंच छोड़ा है, आप अपने हिसाब से छोड़ सकते हैं और बाकी मार्किंग ऊपर की तरफ कर सकते हैं। चौड़ाई में एक इंच पे मार्किंग मैंने यहाँ पर की है और इसे हमने ऊपर की तरफ मिला देना है। अब इसे कट कर लेंगे। तो देखिए इस तरीके से हमने स्लीव्स का पैटर्न यहाँ पर कटिंग कर लिया है। अब देखिए मैं यहाँ पर सिलाई लगा रही हूँ। तो अंदर की तरफ मैंने मेन फैब्रिक को रखा है और ऊपर की तरफ से अस्तर के कपड़े को रखेंगे। दोनों तरफ से स्लीव्स को बराबर करते हुए रख लेना है और इसके बाद हमने पिन के साथ इसे अटैच कर लेना है। अब यहाँ पर सिलाई लगानी है। तो एक पैर का मार्जिन छोड़ते हुए सिलाई लगानी है। सिलाई हम एकदम कॉर्नर पे नहीं लगाएंगे, नहीं तो सिलाई आपकी सरक भी सकती है कपड़े के ऊपर से। तो इतना गैप रखते हुए ही आपको सिलाई लगानी है। सिलाई मैंने लगा ली है। अब देखिए यहाँ पर छोटे छोटे कट लगा देने हैं जिससे कि कपड़ा आसानी से फोल्ड हो जाएगा। और एक सिलाई अस्तर के कपड़े को इस तरफ रखते हुए अस्तर वाले पार्ट पर लगा लेनी है जिससे कि कपड़ा आपका आसानी से अंदर की तरफ फोल्ड हो जाएगा। तो मैंने यहाँ पर सिलाई लगा दी है और इसके बाद कपड़े को अंदर की तरफ फोल्ड करना है। तो अच्छे से फिनिशिंग के साथ देखिए फैब्रिक को हम अंदर की तरफ फोल्ड कर लेंगे और एक सिलाई ऊपर फिनिशिंग के साथ लगा लेंगे। ये देखिए कॉर्नर पे एक सिलाई हमने लगा लेनी है इस तरीके से। तो ये सिलाई मैंने लगा करके इसे पूरा कर लिया है और अब देखिए बाहर की तरफ सिलाई लगाएंगे। तो इस तरीके से चारों तरफ से सिलाई लगाकर इसे पूरा कर लेंगे। सिलाई लगाने के बाद जितना भी एक्स्ट्रा फैब्रिक रहेगा इसे कट करके निकाल देना है। साइड में अगर कुछ फैब्रिक हमने जोड़ना है तो उसे भी अटैच कर लेंगे। अब देखिए मैंने यहाँ पर इसे अटैच कर दिया है। नीचे बॉटम की तरफ मैंने थोड़ा फैब्रिक एक्स्ट्रा रखा था तो मैं इसे फोल्ड कर रही हूँ। अगर आपके इसमें कपड़ा एक्स्ट्रा नहीं होता है तो आप यहाँ पर एक पट्टी लगाकर इसे फिनिशिंग कर सकते हैं। अब इसके बीच में हमने डिज़ाइन बनानी है। इसके लिए मैंने लिए हैं चौकोर कपड़े जिनकी लंबाई चौड़ाई तीन इंच की रखी है। ट्रायंगल शेप में हमने इसे फोल्ड कर लेना है। तो सभी पैटर्न्स को एक एक करके सिल लेंगे। ये देखिए सभी पैटर्न्स को तैयार कर लेना है और कट करने के बाद इसे एक के ऊपर एक रखना है और सुई धागे से इसे स्टिच करना है। अच्छे से देखिए सुई में चार फोल्ड करके धागा लीजिएगा ताकि आपका ये जो पार्ट रहे वो अच्छे से पक्का रहे। और यहाँ पर मैं लगा रही हूँ एक मोती, छोटा या बड़ा मोती आप अटैच कर सकते हैं। यहाँ पर आप फैब्रिक बटन्स भी लगा सकते हैं, वो भी अच्छे लगेंगे। दो तीन बार सुई को अंदर बाहर करते हुए हमें इसे अच्छे से पक्का कर लेना है।
ये देखिए, मैंने यहाँ पर अच्छे से इसे पक्का कर दिया है और बाकी सारे पैटर्न्स को भी हमने तैयार कर लेना है इसी तरीके से। सभी पैटर्न्स तैयार करने के बाद एक के ऊपर एक हमने इसे यहाँ पर रख लेना है और सिलाई लगाकर इसे अटैच कर देना है। तो देखिए, यहाँ पर इसे रखेंगे और एक एक करके इसे सिल लेंगे। ये देखिए, बराबर से इसे रखना है और यहाँ पर सिलाई लगा लेनी है। एक तरफ से मैंने इसे अटैच कर दिया है, दूसरी तरफ से भी इसी तरीके से अटैच कर लेंगे। बराबर से इसे मैंने दूसरी तरफ से भी अटैच कर दिया है और नीचे की तरफ आप कोई भी डिज़ाइन बना करके अपने अकॉर्डिंग लगा सकते हैं। मैं लगा रही हूँ यहाँ पर फ्रिल, तो इसके लिए मैंने ढाई इंच की चौड़ाई में फैब्रिक लिया था और छोटी छोटी प्लेट्स हमने इसकी इस तरीके से बना लेनी है। पट्टी की पूरी फ्रिल बना लेंगे और इसे नीचे बॉटम की तरफ अटैच कर लेंगे। फ्रिल बना के तैयार कर लिया है, इसका एक्स्ट्रा फैब्रिक हमने कट करके निकाल देना है और इसके बाद इसे अटैच कर देना है। तो देखिएगा यहाँ पर हमने रखना है इसे और किनारे किनारे पे सिलाई लगा लेनी है। ये देखिए, इस तरीके से मैंने सिलाई लगा दी है। सिलाई लगाने के बाद हमने यहाँ पर एक पट्टी अटैच कर देनी है। यहाँ पर कपड़ा कम था तो मैंने पट्टी लगा दी है और इसी के साथ मेरा ये स्लीव्स का डिज़ाइन बन करके तैयार हो गया है। तो
तरफ रखा हुआ है और नीचे एक लाइन ड्रॉ करके हमने कपड़े को सीधा कर लेना है इस तरीके से। अब आपको टोटल लंबाई लेनी है, जितनी भी लेंथ आपको तैयार रखनी है उसमें एक इंच मार्जिन का प्लस करके आप टोटल लेंथ लीजिएगा। टोटल लेंथ मैंने रखी है ग्यारह इंच की, दस इंच मुझे रेडी रखना है इसकी लेंथ। साढ़े सात इंच आर्म होल लिए हैं, आप अपने साइज़ के हिसाब से नाप कर लीजिएगा। तीन इंच पे मैंने इसे डाउन रखा है। तीन इंच डाउन करने के बाद हमने स्लीव्स यहाँ पर देखिए स्लीव्स का पैटर्न ड्रॉ ड्रॉ कर लेना है इस तरीके से। नीचे का बॉटम का जो भी मेजरमेंट होता है उसका हाफ लीजिएगा, प्लस आपको दो इंच एक्स्ट्रा लेना है मार्जिन के लिए। ऊपर से भी दो इंच और नीचे से भी दो इंच का मार्जिन मैंने एक्स्ट्रा रखा है। तो देखिए यहाँ पर Simple स्लीव्स का पैटर्न बना लिया है। अब हम इसे कट कर लेंगे। इस डिज़ाइन को आप छोटी स्लीव्स और बड़ी स्लीव्स दोनों में ही आसानी से बना सकते हैं। तो देखिए पैटर्न मैंने यहाँ पर कटिंग कर लिया है। नीचे से भी कट करके कपड़े को सीधा कर लेना है हमें इस तरीके से। अब देखिए यहाँ पर मैंने फैब्रिक लिया हुआ है। मेन फैब्रिक के ऊपर मैंने स्लीव्स को कट कर लिया है। डिज़ाइन बनाने के लिए टोटल लेंथ है जितनी आपकी, उसका आपको सेंटर मार्क कर लेना है इस तरीके से। टोटल लेंथ का सेंटर मार्किंग करने के बाद आपको डेढ़ इंच यहाँ से विड्थ में नाप लेना है इस तरीके से। देखिए डेढ़ इंच मैंने चौड़ाई में नापा है और यहाँ पर एक मार्किंग कर लिया है। अब ये जो सेंटर हमने मार्क किया है ऊपर की तरफ आपको दो इंच मार्क कर लेना है और दो इंच ही नीचे की तरफ मार्क कर लेना है।
दो इंच ऊपर से और दो इंच नीचे से मार्किंग करते हुए स्केल से आपको इसे मिला लेना है और अब मैं इसे कटिंग कर रही हूँ। अगर आप कट नहीं करना चाहते तो डायरेक्ट पेपर पेस्टिंग के साथ इसे बना सकते हैं या फिर आप इस तरीके से कटिंग करके इसे बना सकते हैं। तो ये पैटर्न देखिए मैंने कट कर लिया है। तो इस डिज़ाइन को सिर्फ मैं एक सेंटर में ही बना रही हूँ। यहाँ पर देखिए मैंने कुछ चौकोर कपड़े लिए हुए हैं, इसके हमें ट्रायंगल में डिज़ाइन तैयार कर लेना है। तो ये डिज़ाइन हम स्लीव्स के नीचे जो बॉटम रहेगा वहाँ पर इसे लगाएंगे। तो जितना आपको ज़रूरत है उतने ट्रायंगल के डिज़ाइन आप यहाँ पर रेडी कर सकते हैं। ये डिज़ाइन की जगह आप फ्रिल भी लगा सकते हैं नीचे की तरफ। सभी पैटर्न्स को एक एक करके हमने तैयार कर लेना है। ये देखिए सभी पैटर्न तैयार करने के बाद इसे एक एक करके हमने कट कर लेना है। कटिंग करने के बाद इसे अटैच करेंगे हम मेन फैब्रिक पर। तो मेन फैब्रिक पर देखिए आपको आगे की तरफ दोनों तरफ थोड़ा-थोड़ा गैप छोड़ देना है सिलाई मार्जिन के लिए। उसके बाद आप यहाँ पर इस डिज़ाइन को इस तरीके से लगा लें। ये देखिए तो इस तरीके से लगाने से ये होगा कि आपका जो ये जो डिज़ाइन का मार्जिन है वो अंदर की तरफ चला जाएगा, बिल्कुल भी नहीं दिखेगा और फिनिशिंग के साथ ये डिज़ाइन बनेगा। तो ये डिज़ाइन मैंने मेन फैब्रिक पर अटैच कर दिया है, नीचे से आधा इंच का मार्जिन रखते हुए। अब आपको ऊपर की तरफ अस्तर को रखना है और जो सिलाई आपको दिख रही है इसी सिलाई के ऊपर सिलाई चला लेनी है। सिलाई को लगा लेने के बाद आपको इस तरीके से यहाँ पर इसे अच्छे से फिनिशिंग कर लेना है। फिनिशिंग करने के बाद अब हमें यहाँ पर सिलाई लगा देनी है। तो कॉर्नर की एक सिलाई लगाकर इसे इस तरीके से तैयार कर लेना है। कपड़े को हाथों से अच्छे से फिनिशिंग दे देनी है ताकि इसके अंदर सल ना रहे और इसके बाद आपको इस डिज़ाइन के ऊपर सिलाई लगा लेनी है। ये देखिए इस तरीके से मैंने यहाँ पर एक सिलाई लगा दी है। अब हमने सिलाई लगानी है बाहर की तरफ। इस तरीके से देखिए हाथों से कपड़े को फिनिशिंग देते जाएंगे ताकि इसके अंदर सल ना रहे और चारों तरफ से सिलाई लगा करके मैंने इसे पूरा कर लिया है। एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट करके निकाल देना है। अस्तर के बराबर से देखिए कपड़े को हमने कट कर लेना है। अब ये जो डिज़ाइन के बीच का फैब्रिक है इसे भी हमने कट करके निकाल देना है। ये देखिए इस तरीके से फैब्रिक को मैंने यहाँ से भी कट कर दिया है। अब लिया है मैंने पेपर पेस्टिंग। पेपर पेस्टिंग लेंगे और इस तरीके से देखिए डिज़ाइन को यहाँ पर मार्क कर लेंगे। अगर आपके पास पेस्टिंग नहीं होता है तो Simple आप अस्तर के कपड़े को भी इस तरीके से कट करके नीचे लगाकर इसे बना सकते हैं। तो मैंने लिया है यहाँ पर अस्तर का कपड़ा और उसके ऊपर पेपर पेस्टिंग को सेट कर लेंगे। तो यहाँ पर देखिए आप कपड़े के ऊपर इसे चिपका सकते हैं या फिर इस तरीके से सिलाई लगाकर भी अटैच कर सकते हैं। चारों तरफ सिलाई लगा लेने के बाद एक्स्ट्रा कपड़े को कट करके निकाल देंगे। इतना कपड़ा रखेंगे कि ये आसानी से अंदर की तरफ फोल्ड हो जाए। अब हमने इसे फोल्ड कर लेना है।
ये देखिए इस तरीके से फैब्रिक को हम यहाँ पर फोल्ड कर लेंगे। फोल्ड करने के बाद अब इसे नीचे की तरफ रखना है और ऊपर की तरफ सिलाई लगा देनी है। पैटर्न को नीचे की तरफ रखेंगे और ऊपर की तरफ से फिनिशिंग के साथ सिलाई लगाएंगे, एक पैर का मार्जिन छोड़ते हुए। ये देखिए इस तरीके से यहाँ पर मैंने सिलाई लगा करके इसे पूरा कर लिया है। सिलाई लगाकर मैंने इसे पूरा कर लिया है और इसके बाद देखिए एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट करके निकाल देंगे। तो यहाँ पर हमने फैब्रिक को कट कर देना है, छोटे-छोटे कट लगा लेने हैं और जो कॉर्नर्स है वहाँ पर कट अच्छे से लगा लेंगे। ये देखिए कट्स लगाने के बाद अब हमें इसे अच्छे से कॉर्नर पे प्रेस कर देना है ताकि कपड़ा अंदर की तरफ चले जाए। हाथों से अच्छे से फिनिशिंग दे देंगे या फिर आप प्रेस भी लगा सकते हैं इसके ऊपर, जिससे कि कपड़ा अच्छे से बैठ जाएगा। तो देखिए डिज़ाइन पूरा हो गया है, इस पर मैंने प्रेस लगा ली है और इसके बाद हमें डोरी बनानी है। तो मैंने यहाँ पर क्रॉस पट्टी कट की हुई है। क्रॉस पट्टी को इस तरीके से फोल्ड करते हुए इसकी डोरी बनाएंगे। बिल्कुल पतली सिलाई आपको यहाँ पर लगानी है। मशीन का जो फुट होता है उसका एक पैर के साइड का मार्जिन कवर करते हुए सिलाई एक बार में बराबर नहीं आती है तो आप दोबारा से लगा लें और इसके बाद इसे सुई धागे से पलट के सीधा कर लें। तो इस पट्टी की मैं डोरी बना रही हूँ, यहाँ पर पलट करके हमें इसे सीधा कर लेना है। इस तरीके से देखिए मैंने यहाँ पर डोरी को पलट लिया है। डोरी को आपको यहाँ पर लगाकर चेक कर लेना है क्योंकि इसे गोल, गोल शेप देते हुए इस डिज़ाइन के अंदर हमें अटैच करना है। तो यहाँ पर देखिए मैंने इसके बराबर से डोरी को कट कर लिया है। डोरी को तैयार करने के बाद अब हमें डिज़ाइन के ऊपर इसे लगा लेना है। तो यहाँ पर देखिए हम डोरी को रखेंगे, यहाँ से डोरी को लगाना शुरू करना है। अच्छे से बराबर करते हुए देखिए यहाँ पर रखना है कॉर्नर पे और इसे थोड़ा सा गोल शेप देते हुए यहाँ पर हम सिलाई लगा लेंगे। ये देखिए इस तरीके से। अब दूसरे कॉर्नर पर डोरी को आपको रखना है और दूसरी तरफ भी गोल शेप देते हुए डिज़ाइन बनानी है। ऐसे ही हमें चारों कॉर्नर पर डिज़ाइन बना लेनी है। दो तरफ मैंने बना ली है, अब बाकी दो तरफ भी इसी तरीके से डोरी का गोल शेप देते हुए हमें डिज़ाइन बनानी है। ये देखिए इस तरीके से। चारों कॉर्नर्स पर मैंने डोरी को अटैच कर दिया है। डिज़ाइन बनके तैयार हो गया है और इसमें देखिए गहराई आपको वैसे ही देनी है जैसे आप नॉर्मल स्लीव्स में देते हैं, हाफ इंच अंदर की तरफ करते हुए। तो गहराई देना आप बिल्कुल ना भूलें। अब देखिए चारों कॉर्नर्स पे मैं छोटे साइज़ में मोती अटैच कर रही हूँ। तो चारों कॉर्नर्स पर हमने मोतियों को लगा लेना है इस तरीके से। इसी के साथ मेरा आज का डिज़ाइन बन करके तैयार हो गया है। तो फ्रेंड।
ब्लाउज में मार्जिन लिया हुआ है डेढ़ या दो इंच, उतना मार्जिन का गैप आपको छोड़ देना है। तो मैंने यहाँ पर डेढ़ इंच रखा था, डेढ़ इंच छोड़ दिया है और ऊपर से शोल्डर जॉइंट करेंगे तो आधा इंच मैंने वो छोड़ दिया है। उसके बाद हमारा जितना आर्म होल बचता है वो आपको नाप लेना है। तो मेरे मेजरमेंट में ये आ रहा है आठ इंच। फिर से एक बार नाप लेंगे, एट इंच आ रहा है मेरा आर्म होल यहाँ पर। इसके बाद देखिए मैं आपको बता रही हूँ आधा इंच इसमें और ऐड कर लेना है आपको, क्योंकि हमारा जो फ्रंट का आर्म होल होता है वो थोड़ा बड़ा होता है, क्योंकि हम उसमें गहराई देते हैं, तो आधा इंच इसमें आपको और प्लस कर लेना है। तो स्लीव्स कटिंग करते समय हम साढ़े आठ इंच का आर्म होल नापेंगे। अब देखिए कपड़े को आपको इस तरीके से फोल्ड कर लेना है और कपड़े के बंद भाग को आपको अपनी तरफ रखना है कटिंग करते समय। सबसे पहले एक लाइन ड्रॉ करके हमने नीचे से कपड़े को सीधा कर लेना है और स्लीव्स की लंबाई लेनी है। अस्तर वाली स्लीव्स होती है तो उसमें आप एक इंच ऐड करके लीजिएगा, जैसे कि मुझे यहाँ पर नौ इंच की तैयार रखनी है तो एक इंच मार्जिन का प्लस करके दस इंच पे मैंने मार्किंग किया है, क्योंकि आधा इंच हमारा ऊपर जाएगा मार्जिन में और आधा इंच नीचे की तरफ जाएगा। अब हमने यहाँ पर जो आर्म होल नापे थे, बैक पार्ट में जो आर्म होल बताए थे मैंने आपको साढ़े आठ इंच, वो यहाँ पर नाप लेना है। एक सीधी लाइन बना ली है। इसके बाद देखिए आपको डाउन रखना है इसे तीन इंच पे। अगर आपकी स्लीव्स पाँच इंच से बड़ी होती है तो आप तीन इंच पे ही डाउन कीजिएगा उसे। तो यहाँ पर देखिए मैंने इसे तीन इंच पे डाउन किया है। और इसके बाद देखिए आपको इसका शेप कैसे देना होता है वो मैं बता रही हूँ। ऊपर से ढाई इंच आपको सीधा सीधा रखना है यहाँ पर। इसके बाद स्केल से पहले आप इसे मिला लें। ये देखिए इस तरीके से ढाई इंच मैंने सीधा रखा है। उसके बाद स्केल से मिलाने के बाद हल्का सा आप इसमें शेप दे दें। ये देखिए स्केल से करने के बाद आपको ज़्यादा शेप इसमें नहीं देना पड़ेगा। तो यहाँ पर पहले आपको स्केल से शेप दे देना है, उसके बाद इसे थोड़ा सा स्लीव्स का शेप दे देना है। उसके बाद देखिए आपको फिर से एक बार नाप लेना है साढ़े आठ इंच और डेढ़ इंच एक्स्ट्रा मार्जिन का। अगर आपको स्लीव्स छोटी पड़ती है तो आप यहाँ पर दो इंच भी ले सकते हैं मार्जिन का। बाद में कटिंग करते समय जो एक्स्ट्रा पार्ट होता है उसे आप कट करके निकाल सकते हैं। यहाँ पर देखिए नीचे बॉटम का आपका जो भी नाप होता है उसका हाफ लीजिएगा प्लस डेढ़ इंच एक्स्ट्रा मार्जिन के लिए। तो यहाँ पर देखिए फिटिंग वाली लाइन और मार्जिन वाली लाइन दोनों को हम स्ट्रेट कर लेंगे इस तरीके से। अब देखिए गहराई कैसे देनी है आपको, जो हम फ्रंट के लिए देते हैं तो ऊपर से एक इंच का छोड़ देना है गैप आपको, और मार्जिन वाले पार्ट को छोड़ते हुए आधा इंच आपको अंदर की तरफ लेते हुए इस तरह से शेप देना है। तो एक पत्ती जैसा शेप हम यहाँ पर देते हैं फ्रंट की गहराई का, तो ये देना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है।
तो यहाँ पर देखिए मैंने स्लीव्स का पूरा पैटर्न आपको डिटेल में समझा दिया है यहाँ पर, और अगर आप इसका और ज़्यादा डिटेल वीडियो चाहते हैं तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, मैं ज़रूर से आप लोगों के लिए इसका ट्यूटोरियल एक अलग से शेयर करूँगी। तो देखिए यहाँ पर मैंने इसे कट कर लिया है। गहराई वाला पार्ट आपको कट कर लेना है, मैं इसे बाद में कट करूँगी। और इसके बाद देखिए दोनों स्लीव्स को अलग अलग कर लेना है और मैं आपको इसका फ्रंट यहाँ पर जो स्लीव्स का डिज़ाइन बना रही हूँ उसके लिए मार्किंग बता बता रही हूँ। सबसे पहले आपको अपनी स्लीव्स का सेंटर पार्ट निकाल लेना है, सेंटर में एक मार्किंग कर देना है। और यहाँ पर देखिए सेंटर में मैंने जो मार्किंग की है उससे दो इंच ऊपर की तरफ, आप सवा दो इंच भी ले सकते हैं, दो इंच ऊपर और दो इंच नीचे मैंने मार्किंग यहाँ पर कर दी है। बिल्कुल एक पत्ती का हमें यहाँ पर पतला सा शेप देना है इस तरह से। ये देखिए तो बिल्कुल आधा इंच का ये विड्थ होगी इसकी। यहाँ पर शेप देने के बाद हमने इसे कट कर लेना है। तो ये आप अपनी स्लीव्स के डिज़ाइन के अकॉर्डिंग ऊपर नीचे करके ले सकते हैं। मैंने इसे सेंटर से लिया है। ये देखिए बिल्कुल पतला सा एक शेप मैंने यहाँ पर दिया है। देखिए बनने के बाद भी ये थोड़ा ब्रॉड हो जाता है और जितना आप इसे पतला बनाएंगे ये बहुत ही अच्छा लगेगा। अब इसके बाद देखिए हमें क्या करना है, एक पेपर पेस्टिंग का पीस ले लेना है। पेपर पेस्टिंग अगर नहीं होता है आपके पास तो आप इसे मेन कपड़े के साथ सिलाई लगाकर पलटा लीजिएगा और पेपर पेस्टिंग है तो उसे लगाने से बहुत ही अच्छा फिनिशिंग इसमें आ जाएगा। आधा इंच बाहर की तरफ एक्स्ट्रा लेते हुए पेपर पेस्टिंग को आपको कट कर लेना है और इसे अटैच कर रही हूँ मैं अस्तर के एक्स्ट्रा कपड़े पर। अस्तर पे इसे कट कर लेने के बाद हमने मेन फैब्रिक पर भी कट कर लेना है। मेन फैब्रिक पर मैंने इसे कट कर लिया है और ये जो पेस्टिंग वाला पार्ट है इसे मैंने अस्तर के ऊपर चिपका लिया है प्रेस करके। इसके बाद देखिए हमें एक्स्ट्रा कपड़े के पार्ट को कट करके निकाल देना है। साइड से थोड़ा कपड़ा छोड़ना है इसे फोल्ड करने के लिए। अब इसे फोल्ड कर लेना है इस तरह से। ये देखिए तो मैंने यहाँ पर इसे फोल्ड कर लिया है। फोल्ड करने के बाद अब हमें यहाँ पर इसे सिलाई लगाकर पलट लेना है। तो नीचे मैंने मेन कपड़े को सीधा करके रखा है और ऊपर से अस्तर के कपड़े को इस तरह से रख लेंगे। इसके बाद देखिए हमें सिलाई लगानी है तो नीचे आधा इंच का मार्जिन लेते हुए सिलाई लगा लेंगे। अगर आप नीचे की तरफ कोई डिज़ाइन बनाकर लगाना चाहें तो अस्तर अटैच करने से पहले आप अस्तर वाले पार्ट पर ही लगा लीजिएगा, जैसे कि फ्रिल हो गया या ट्रायंगल वाला कोई डिज़ाइन होता है वो आप अटैच कर सकते हैं। मैं इसे Simple ही रख रही हूँ। तो हमने यहाँ पर देखिए सिलाई लगाकर स्लीव्स को पलट लेना है फिनिशिंग के साथ। अब देखिए सिलाई लगाने के बाद ये जो डिज़ाइन है पहले मैं इसके ऊपर सिलाई लगाऊंगी। तो देखिए मैंने यहाँ पर सिलाई लगा दी है और इसके बाद अब बाहर की तरफ से भी सिलाई लगा लेनी है।
ये देखिए, मैंने बाहर की तरफ से भी इस पर सिलाई लगा दी है और जितना भी कपड़े का एक्स्ट्रा पार्ट है इसे भी कट करके निकाल देना है। कपड़े के एक्स्ट्रा पार्ट को मैंने कट कर दिया है और बीच में से भी हमने यहाँ पर फैब्रिक को कट करके निकाल देना है डिज़ाइन के बराबर से। अब देखिए जो पैटर्न हमने तैयार किया हुआ है पेस्टिंग के साथ, इसे आपको नीचे की तरफ रख लेना है इस तरह से और इसके ऊपर रखना है स्लीव्स वाला पैटर्न। सेंटर से बिल्कुल बराबर करते हुए रख लेना है और पिन के साथ इसे आपको अटैच कर लेना है इस तरह से। तो मैंने यहाँ पर इसे अटैच कर दिया है और इसके बाद अब मैं इस पर सिलाई लगा रही हूँ। मशीन का जो फुट होता है उसका एक पैर का मार्जिन लेते हुए अच्छे से फिनिशिंग के साथ सिलाई लगानी है। ये देखिए शेप के अकॉर्डिंग ही हमें सिलाई लगानी है और ऊपर और नीचे का जो कॉर्नर है इसे आपको अच्छे से बना लेना है। ये देखिए पॉइंट एग्जिट आना चाहिए दोनों का, तभी इसका जो शेप है वो प्रॉपर दिखेगा। और इसके बाद अब मैं इसका जो बीच का फैब्रिक है इसे डबल करते हुए कट कर रही हूँ। दोनों तरफ आपको कट्स लगा लेने हैं, उसके बाद फिर बीच में भी कट लगा लेने हैं ताकि ये आसानी से पलट जाए और फिनिशिंग के साथ दिखे। अब इसे हमें पलट लेना है। पेस्टिंग को अंदर की तरफ कर लेंगे, इसे थोड़ा सा नाखून से आप प्रेस कर लें। कॉर्नर अच्छे से बाहर की तरफ नहीं आता है तो आप यहाँ पर कट लगा लें सिलाई के पास तक। ये देखिए अब ये बहुत ही अच्छी तरीके से पलट के अंदर की तरफ चला जाएगा। जब आप इस पर प्रेस लगाएंगे तो फिनिशिंग के साथ ये पैटर्न हमारा आ जाएगा। तो यहाँ पर देखिए मैंने इसे सीधा कर लिया है। ऊपर की तरफ आप एक सिलाई लगा लें या ये सिलाई आप बाद में भी लगा सकते हैं, Simple प्रेस भी कर सकते हैं इसके ऊपर। अंदर जो पट्टी है उस पर तुरपाई करनी है आपको। स्लीव्स का डिज़ाइन मेरा बन के तैयार हो गया है और इसके बाद देखिए आप चाहें तो इसे Simple इसी तरह से रख सकते हैं, पर मैं इसके बीच में एक बो बनाकर लगा रही हूँ। तो यहाँ पर मैंने एक कपड़े की पट्टी ले ली है और इसे फोल्ड कर दिया है। इसकी चौड़ाई रखी है मैंने दो इंच की और इस पट्टी को आपको पलट करके सीधा कर लेना है। ये देखिए इस तरह से पट्टी को मैंने पलट करके सीधा कर लिया है। इसके सेंटर में आपको सुई धागे से स्टिच करना है। ये देखिए इसे आपको बो का लुक देना है। सिलाई लगाने के बाद अब इसके ऊपर हमने मोती स्टिच कर देने हैं। ये देखिए पाँच से छः मोती आप यहाँ पर लीजिएगा और इसे अच्छे से कवर करना है हमें मोती के साथ सेंटर में।
ये देखिए, मैंने इसे अच्छे से यहाँ पर कवर कर दिया है। सुई को अंदर बाहर करते हुए दो से तीन बार आपको यहाँ पर नॉट लगा देनी है ताकि ये निकले ना। तो देखिए, हमारा बो बन के रेडी हो गया है। अब इसे आपको स्लीव्स पर अटैच कर लेना है। तो स्लीव्स के सेंटर पार्ट पर आपको इसे रखना है। आप चाहें तो पहले मार्किंग कर लें। सेंटर में बिल्कुल बराबर से इसे रख लेंगे और दोनों तरफ से पिन के साथ आप इसे अटैच कर लें। इसके बाद आप यहाँ पर सिलाई लगा लें। बिल्कुल छोटे टाँके से फिनिशिंग के साथ आपको यहाँ पर सिलाई लगा लेनी है। तो फ्रेंड्स, इसी के साथ मेरा ये स्लीव्स का डिज़ाइन बन करके तैयार हो गया है। आपको आज का ये वीडियो कैसा लगा है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।